नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है history NTA UGC NET JRF part 237 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपको बता दें, अगर आप लोगों को इस वीडियो का यानी पार्ट 237 का Pdf चाहिए तो Pdf का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, वहां से जाकर इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है इसमें, निम्नलिखित में से किस राजवंश का दावा था कि उनके पूर्वज अयोध्या में रहते थे? तो किस राजवंश का दावा था कि उनके पूर्वज अयोध्या में रहते थे? तो ये दावा किया है सरयू पार के कलचुरी ने, सरयू पार के कलचुरी ने। क्वेश्चन नंबर दो है, निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में साकेत एवं माध्यमिका पर इंडो ग्रीक यवन आक्रमण का संदर्भ है? तो वह ग्रंथ है महाभाष्य। महाभाष्य ग्रंथ में ऐसा उल्लेख मिलता है कि साकेत एवं माध्यमिका पर जो है इंडो ग्रीक, जिसको यवन के नाम से जाना जाता है, आक्रमण किया है। तो महाभाष्य के लेखक कौन है या रचना इसने की, किसने की थी? तो महाभाष्य की रचना पतंजलि ने की थी। और यह जो महाभाष्य लिखा गया है पाणिनि के अष्टाध्यायी के ऊपर ये टीका टिप्पणी लिखा गया है। ये क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्नलिखित ग्रंथों में से किसमें विभिन्न प्रकार की नौकाओं के निर्माण का विवरण मिलता है? तो विभिन्न प्रकार के नौकाओं के निर्माण का विवरण मिलता है तो वह है अद्भुत सागर। अद्भुत सागर में, अद्भुत सागर में। और अद्भुत सागर की अगर रचना की बात करें तो इसकी रचना का या रचनाकार थे जिसने रचना की थी अद्भुत सागर की, बल्लाल सेन ने। और इसमें व्यापार और विशाल नौकाओं का वर्णन किया गया है अद्भुत सागर में, और इसके राइटर हैं बल्लाल सेन। क्वेश्चन नंबर चार है, चीनी यात्री भारत को क्या कहते थे? तो चीनी यात्री भारत को क्या कहते थे? इन तू। क्या कहते थे? इन तू। क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्नलिखित में से कौन वास्तु का वास्तुशास्त्र का ग्रंथ है?
इसमें से कौन जो है वास्तुशास्त्र का ग्रंथ है? तो वह ग्रंथ है अपराजित पृच्छा। अप्रजा, अपराजित पृच्छा, ये वास्तुशास्त्र का ग्रंथ है। और इसके अगर रच, रचयिता का बारे में जानेंगे तो इनका नाम था भट्ट भुवन देव। अपराजित पृच्छा के रचनाकार थे भट्ट भुवन देव। और इन्होंने जो है वास्तुशास्त्र पर ये ग्रंथ लिखी हैं, जिसका ग्रंथ का नाम है अपराजित पृच्छा। और इसमें, इस ग्रंथ में बताया गया है कि जो चार वर्ण थे, चारों वर्णों के लिए अलग-अलग घर बनाने की जो है विचार दिया गया है इस ग्रंथ में। यही वास्तुशास्त्र का ग्रंथ है। क्वेश्चन नंबर छः है, निम्नलिखित में अश्वमेघ अश्वमेघ कर्ता कौन थे? अश्वमेघ यज्ञ कर्ता। तो अश्वमेघ कर्ता कौन थे इसमें? देखिए, समुद्रगुप्त भी अश्वमेघ यज्ञ किया था, प्रवर्सन प्रथम भी किया था, पुलकेशियन प्रथम भी किया था। हर्ष, हर्ष जो है अश्वमेघ यज्ञ नहीं किए थे। तो इसमें आंसर होगा सी, एक दो तीन इसमें सही है। अश्वमेघ यज्ञ कर्ता के बारे में आप लोग को बता दें कि अश्वमेघ यज्ञ यानी जो ये यज्ञ किया जाता था उसमें एक घोड़ा छोड़ा जाता था इस यज्ञ में, और वह घोड़ा जिस भी क्षेत्र में जाता था वहाँ तक जो यज्ञ कराने वाला व्यक्ति होता या राजा होता था तो वहाँ तक उसका अधिकार क्षेत्र माना जाता था। यदि घोड़े को किसी अन्य शासक द्वारा या किसी अन्य राज्य के शासक द्वारा अगर पकड़ लिया जाता है तो राजा जो है उससे युद्ध करता था। तो ये है इसकी प्रक्रिया अश्वमेघ यज्ञ की। क्वेश्चन नंबर सात है, ह्वेनसांग ने जिस कनिष्क विहार को देखा था वह कहाँ स्थित था? तो ह्वेनसांग ने जिस कनिष्क विहार को देखा था वह कहाँ पर स्थित था? तो वो स्थित था पुरुषपुर में। आंसर होगा सी, पुरुषपुर में। पुरुषपुर या इसी को पेशावर के नाम से जाना जाता था, जो कनिष्क की राजधानी थी प्राचीन काल में। क्वेश्चन नंबर आठ है, मथुरा के पास मोरा अभिलेख किससे संबंधित है? तो मथुरा के पास जो मोरा अभिलेख मिला है वह किससे संबंधित है? तो वो है वैष्णव धर्म से। आंसर हो जाएगा ये वैष्णव धर्म से। क्वेश्चन नंबर नौ है, निम्नलिखित में से किस भारतीय राजवंश ने जैन धर्म को राजकीय संरक्षण प्रदान नहीं किया था? तो जैन धर्म को राजकीय संरक्षण प्रदान नहीं किया था तो वे कौन थे? तो वे थे सातवाहन। आंसर हो जाएगा ए, सातवाहन।
सातवाहन जो है जैन धर्म को संरक्षण, ये ब्राह्मणवादी मानते थे या ब्राह्मण के धर्म से रिलेटेड संबंधित थे ये। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित में से कौन एक संगम युगीन बंदरगाह नहीं है? तो संगम युगीन बंदरगाह नहीं है। अरकामेडु ये तो संगम युग का बंदरगाह था, टगर भी है संगम युगीन, उरयूर नहीं है। इसके बाद कोरके भी संगम युगीन बंदरगाह था, तो उरोईर, उरयूर नहीं है। तो उरयूर जो है प्राचीन काल में चोलों की राजधानी थी, ये संगम युगीन बंदरगाह नहीं था। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्नलिखित गुप्त शासकों में परम भागवत उपाधि धारण करने वाला प्रथम कौन था? यहाँ पर एक शब्द आपको ध्यान देना है, प्रथम इसमें पूछा है। तो गुप्त काल के शासक में कौन शासक था जिसने सबसे पहले परम भागवत की उपाधि धारण की थी? तो सबसे पहले परम भागवत की उपाधि धारण की थी चंद्रगुप्त द्वितीय ने। आंसर हो जाएगा बी, चंद्रगुप्त द्वितीय ने। क्वेश्चन नंबर बारह है, कुमारगुप्त प्रथम के मंदसौर अभिलेख में उल्लेखित श्रेणी संगठन का नाम है। तो श्रेणी संगठन का नाम है क्या है? तंतुवाय। तंतुवाय। अब देखिए श्रेणी संगठन का यहाँ तात्पर्य है, यानी मंदसौर एक से लेख है एक, जिसमें पता चलता है कि पटवाय श्रेणी या इसी को तंतुवाय कहा जाता था। श्रेणी जो रेशमी सूत बनाने वाले समिति थी, तो ये कुमारगुप्त के मंदसौर अभिलेख में उल्लेख किया गया है इसको शरीर संगठन के रूप में। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित स्मारकों का तिथि क्रम व्यवस्थित कीजिए। स्मारकों का तिथि क्रम इसमें व्यवस्थित करना है। तो दिया है बृहदेश्वर मंदिर तंजावुर, द्रौपदी रथ मामल्लपुरम, कैलाश मंदिर एलोरा, मीनाक्षी मंदिर मदुरई। तो इसमें आंसर हो जाएगा बी। सबसे पहले दूसरा था द्रौपदी रथ मामल्लपुरम, ये जो है सातवीं सदी का बना है। इसके बाद देगा आपका तीसरा नंबर कैलाश मंदिर एलोरा, ये जो है आठवीं सदी का बना है। इसके बाद बृहदेश्वर मंदिर है एक, ये जो है ग्यारहवीं सदी का बना है। और मीनाक्षी मंदिर मदुरई है, ये बारहवीं सदी का बना है। ये क्रम है इसका बनने का मंदिरों का, इसका आंसर बी क्रम सही है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्नलिखित में से किनका Periplus of the Erythraean Sea में दक्षिणापथ के दो महत्वपूर्ण अंतर्राज्य बाजारों के रूप में उल्लेख हुआ है? तो ये उल्लेख हुआ है प्रतिष्ठान एवं टगर के रूप में, प्रतिष्ठान एवं टगर के रूप में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, निम्नलिखित में से कौन सती प्रथा के विषय में अपनी आलोचना के लिए विख्यात था? तो अपनी आलोचना के लिए विख्यात था कौन कौन थे? तो ये थे बाण और मेघातिथि, यानी दो और तीन इसमें सही आंसर इसका बी होगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है, सुमेलित करने के लिए एक तरफ जनपद का नाम है, एक तरफ राजधानियां हैं। तो कौन सा जनपद में और राजधानी में कौन सी <clears throat> संबत या सिक्का चलता था या उसको क्या कहा जाता था? चलिए इसको सुमेलित करते हैं। भट्टारक ये उपाधि है। कोल्लम, कोल्लम जो है एक संबत है। गधानक एक सिक्का है। वेट्टेलुट्टू ये लिपि है, यानी कि इसमें आंसर डी सही क्रम से है। क्वेश्चन नंबर अट्ठा सत्रह है, तृतीय संगम का आयोजन हुआ था। तो तृतीय संगम का आयोजन कहाँ पर हुआ था? तो ये हुआ था मदुरई में। आंसर होगा बी, मदुरई में। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, निम्नलिखित परमार शासकों में से किसने निर्वाण नारायण की उपाधि ग्रहण की थी? तो निर्वाण नारायण की उपाधि ग्रहण की थी हुए थे नरवर्मन। आंसर हो जाएगा डी, नरवर्मन। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, चोल काल में राशि यानी धान के रूप में संग्रहण किए जाने वाले भूमि राजस्व को किससे मापते थे? तो ये मापते थे कंजलू से। आंसर होगा बी, कलंजू है, सॉरी कलंजू से, कलंजू, कलंजू से। क्वेश्चन नंबर बीस है, चोल स्थानीय स्वशासन के लिए उत्तरदायी समितियों के सदस्यों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें कौन सा कथन सही नहीं ये पूछा है चोल के बारे में। इसका आंसर होगा ए, वे मतदान द्वारा चुने जाते थे, ये सही नहीं है, यानी इसका आंसर ए होगा। इसके अलावा ये बी सी डी सब सही है कि वे चिट्ठी निकाल कर चुने जाते थे, सदस्य बनने के लिए कतिपय शर्तों को पूरा करना होता था, और डी दिया है चोरी के अपराध में दंडित कोई व्यक्ति सदस्य नहीं बन सकता था। तो यहाँ पर कौन सा कथन सही नहीं है? तो ए वाला कथन सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, चंदावर का युद्ध किसके बीच हुआ था? तो चंदावर का युद्ध हुआ था किसके बीच? तो ये हुआ था जयचंद्र और शिहाबुद्दीन गोरी के बीच। ये युद्ध हुआ था ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में और चंदावर में युद्ध हुआ था, और इसमें गढ़वाल शासक जयचंद्र थे और मोहम्मद गोरी था इसमें शिहाबुद्दीन गोरी, जिसमें जयचंद्र की पराजय हुई थी और शिहाबुद्दीन गोरी की विजय प्राप्त हुई थी, और जयचंद्र इस युद्ध में मारा भी गया था।
क्वेश्चन नंबर बाईस है, निम्नलिखित राजाओं में से किसने अपने राज्य में मदिरा का उत्पादन एवं विक्रय निषिद्ध कर दिया था? तो वो था कुमार पाल। आंसर हो जाएगा डी, कुमार पाल। कुमार पाल जो है गुजरात के चालुक्य या इसी को सोलंकी वंश कहा जाता है का राजा था ये, और यह जैन मत मतानुयायी था और जैन होते हुए भी ये सोमनाथ मंदिर में जाकर भगवान शिव की पूजा भी करता था ये। और उसमें जो है अहिंसा की स्थापना के लिए जो है मदिरा निर्माण और बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया था। तो इसका आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, सुमेलित करने के लिए चलिए इसको सुमेलित करते हैं। एक तरफ राज्यसभा कवि, एक तरफ आश्रयदाता निवृत्ति है। तो बिल्हड़, तो बिल्हड़ जो थे विक्रमांक कल्याण का विक्रमांक इसको आश्रय दिए थे बिल्हड़ को। जयदेव, जयदेव को दिए थे ये बंगाल का लक्ष्मण सेन। क्षेमेंद्र, क्षेमेंद्र को दिए थे कन्नौज का गोविंद चंद्र। श्रीहर्ष को संरक्षण दिए थे अशोक का अनंत शासक। यानी कि इसका आंसर डी सही सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, जैन परंपरा में निम्नलिखित राजाओं में से किसका जैनों के संत्रासक के रूप में उल्लेख मिलता है? तो ये उल्लेख मिलता है अजय पाल का। आंसर हो जाएगा डी, अजय पाल का। देखिए अजय पाल जो है जैन परंपरा को नहीं मानते थे, या उसके लिए जैन के परंपरा के लिए घातक सिद्ध हुए। ये अजय पाल भी जो है सोलंकी राजवंश या चालुक्य राजवंश के राजा थे और जैन ग्रंथों से ऐसा पता चलता है कि उसने जैन साधुओं की हत्याएं कराई थी और जैन मंदिरों को ध्वस्त करा दिया था और उसके किसी नौकर ने छुरा घोंपकर उसकी हत्या कर दी थी। तो ये हत्या अजय पाल द्वारा, अजय पाल का हुआ था, उसके नौकरों द्वारा हत्या की गई थी। जैन का विरोधी था ये। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है और अंतिम क्वेश्चन है आज के लिए। अल बरूनी ने निम्नलिखित में से किन धार्मिक रीतियों के प्रचलन का वर्णन किया? तो अल बरूनी की धार्मिक रीतियों के प्रचलन का वर्णन किया, तो ये वर्णन किया था दैनिक यज्ञ का, व्रत का, दान का, तीर्थ यात्रा का, यानी उपयुक्त सभी का आंसर होगा ए। तो ये थे वीडियो आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो में।